नमस्कार, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कुछ सुच्वर्ट्स, कुछ हीलिंग नंबर्स, कुछ तस्वीरें, ऐसी कौन सी तस्वीरें हम अपनी घर में लगा लें जिससे की हमारी लाइफ में चेंज होना शुरू हो जाए, जब भी लाइफ में आपको ऐसा लगे की रुख गई है, काम धंदा, बिल्कुल ठप पड़ा हुआ है, मनी का फ्लो कहीं से नहीं हो रहा, सब तरफ से ब्लॉकेज है, शादी ब्या भी घर में नहीं हो पा रहे हैं, मतलब हर तरफ से जब फसा हुआ, उल्जा हुआ खुद को फील करते हूँ, और आपके पास कोई सल तस्वीरों के बारे में, साथ ही आपको दूँगी कुछ स्विच वर्ड्स, साथ ही आपको दूँगी हीलिंग कोड, कौन से हीलिंग कोड हाथ में लिखियें, जिससे जीवन में एक नई शुरुआत होने लगे, तो शुरुआत हम करते हैं, पहली तस्वीर से, देखिये, यह जो मैं आपको दिखा रही हूँ, मैं तस्वीर नहीं दिखा रही हूँ, मैं आपको lotus दिखा रही हूँ, lotus, lotus वो पहली तस्वीर है, जो कि आप घर में लगा सकते हैं, अगर आपको तस्वीर मिलती है, पेंटिंग मिलती है, आप पेंटिंग लगा ले, आप चाहें तो frame कर सकते हैं किसी भी फोर्म में आपको एक तस्वीर लगानी है मैं पीर या फिर आप चाहे तो आप लृट्वर ऐस तरह याप जाहे दै के लोता है इस allके लृत इंपएओन में बॅसान करने चाहे टेबल रख लिए चाहे पेंटिंग उसकी लगा लीजिए लोट में दोट लोटस न सिर्फ मानसिक शांती आपको देगा, न सिर्फ एक frustrated जीवन में से आपको बाहर निकालेगा, बलकि एक inner journey शुरू होगी, एक शांती का दौर आपकी लाइफ में शुरू होगा, एक नई शुरुआत का दौर आपकी लाइफ में शुरू हो जाएगा, जब भी उलजे समय से बहुत सारे symbols को use करते हैं, lotus symbol एक ऐसा symbol है, जो बुद्धिस्म से भी जुड़ा हुआ है, हिंदुिस्म से भी जुड़ा हुआ है, मतलब हर धरम से जुड़ा हुआ lotus है, lotus के तो benefits अपार हैं, बहुत सारे lotus पे मैं आपको विस्तित वीरियो बना कर दिखाऊंगी, आप मुसीबतों में उलच के परेशान हो गए हो, तो आपको लगानी है lotus की या तो तस्वीर या फिर इस तरह से artificial lotus market में मिलते हैं, gift shop पे आपको मिल जाएंगे, तो पानी में भरके lotus आपको रख लेना है, lotus का बहुत गहरा result होता है, फैंग्शुी में भी lotus बहुत यूज कि lotus prosperity से भी जुड़ा हुआ है, मा लक्ष्मी से जुड़ा हुआ है, भ्रमा जी से जुड़ा हुआ है, तो lotus के बड़े सारे result होते हैं, तो आपको क्या करना है, एक lotus लाकर अपने घर में या तो ऐसे रख लेना है, या वाल पे लगाना है, दूसरी तस्वीर जो आपका जीवन बदल सकती है, वो है rainbow, rainbow यानि सभी जानते हैं बरसात के बाद जो आस्मान में colorful जो नजर आता है rainbow, साथ रंगों से भरा हुआ rainbow, rainbow के साथ रंग आसान नहीं है उनको समझना, साथ rainbow के रंग, साथ हमारे चक्रा के रंग, तो एक rainbow की तस्वीर घर में लगा कर, आप अपने जी है, लाइफ में नई शुरुआत का, जब भी बुरे दौर से निकलना चाहें, तब आप एक rainbow की अच्छी से colorful तस्वीर लगाईए, और फिर धीरे धीरे देखिए उस तस्वीर का, कैसा result आपके जीवन में पड़ता है, rainbow के साथ color, आपके साथ चक्रा से भी जुड़े हुए है, root chakra उसको red color की जरूरत है, तो जब भी rainbow के red color पे आपकी निखा जाएगी, आपका root chakra अपने आप उस red color से energy receive कर लेगा, जब भी उसका green color आपको दिखेगा, आपका herd chakra अपने आप energy receive कर लेगा, तो ये है rainbow का फायदा, तो एक बहुत ही खुबसूरत सी तस्वीर जो आपको पसंद आजाए, market से ले ले, internet से ले ले, जैसे भी, और कुछ नहीं मिलता है, तो खुद भी आप draw कर सकते हैं, white color का paper ले, उस पे 7 color के sketches, rainbow के color हम सभी विभ्यों और colors जानते हैं, rainbow के color से आप खुद भी घर में तस्वीर बना सकते हैं, अच्छी सी बड़ी सी तस्वीर बना शुरुआत का, new beginnings का, positivity का, abundance का, तो ये दो ऐसे symbol हैं, दो ऐसी तस्वीर हैं, जो आपके जीवन में बहुत परिवर्दन लाएंगी, बहुत नई शुरुआत का दौर आपकी life में शुरू हो सकता है, इन दो symbols के साथ, आगे हम बात करते हैं, switch word की, कौन सा आप switch word को chant करें, ज नए दोर में आ जाएं, किसी नौकरी में फस गए हैं, निकलना चाहरा हैं, लेकिन कुछ समझ मी नहीं आ रहा है, एकदम उदास उदास मने, कुछ समझ मी नहीं आ रहा, पैसा कहीं से आ निदा, पूरी तरह ब्लॉक हो गए हैं, कोई नई उम्मीद की किरन नहीं है, तो आपके लिए पॉजिटिविटी लाएगा, आपकी लाइफ में सकारात्मक्ता लानी लगेगा, निगेटिविटी हटने लगेगी, मैं बहुत परेशान हूँ, मैं बहुत दुखी हूँ, पैसा नहीं, यह सारी बाते निकलनी शुरू हो जाएंगे, जैसे ही आप लोटस की आपके लाइफ में सकारात्मक्ता की जरूरत हो, पॉजिटिविटी चाहिए आपको चैंट करना है, लोटस, लगाता चैंट करना है, काउंट नहीं करना, जब तक आपको चेंज महसूस ना हो जाए, कि हां मेरा जीवन बदलने लगा है अब, चीज़े अब धीरे-धीरे ब है 1111, 1111 एक ऐसा हीलिंग कोड है, जो कि आप जब भी हात में लिखेंगे, एक जीवन में नई शुरू आत होगी, नए रास्ते आपके लिए खोलेंगे, जब भी आप कुछ नया करना चाह रहे हैं, मालीजे आप कोई नया बिजनस शुरू करना चाह रहे हैं, नया जॉब क आपको लगातार किसी भी कलर के पैन से अपने left body part में लिख लेना है, लगातार लिखिए जब तक की जीवन में आपको वो परिवर्तन आप महसूस न कर लें, तब तक आपको 1111 अपने left body part में रोज लिखना है, बहुत यह अच्छा healing code है, आप इसको chant भी कर सकते हैं, अगर 1111 को chant भी कर सकते हैं जब आप उसका result पाना चाहें दूसरा जो healing code है वो है 756 756 756 एक ऐसा code है जो positive changes लाता है life में हर field में केवल changes हम prosperity के form में नहीं सोच सकते हैं changes हर चीज़ में लाएगा तनाव का माहौल है frustration का माहौल है stress का माहौल है हर चीज़ में बदलाव करने वाला life में overall change देने वाला number है 756 तो आपको क्या-क्या लिखना है 1111 code लिखना है और दूसरा उसके थोड़ा सा नीचे आप लिखिए 756 यह दो codes आपके हैं जो की जीवन को आपके परिवर्तित कर सकते हैं तो दो तस्वीरे हैं दो code हैं और एक छोटा सा switch word है जो यह चीज़ें आप मिला कर सब कुछ use करना शुरू करेंगे तो कुछ ही दिनों में आपको महसूस होगा कि आपकी life में कुछ को changes आने शुरू हो रहे हैं तो जब भी आप एक उदास जीवन जी रहे हैं और एक उम्मीद की किरन चाहते हैं तो इन सारी चीज़ों को मिला कर इस्तेमाल करिए और इसके benefits आपको समझ में आएंगे दिखेंगे उसके तो साथियों यह हुआ आज जीवन को एक नई दिशा देने का तरीका कुछ और समझना चाहें तो कमेंट्स में लिखिएगा मैं आपको बताऊंगी उसमें थाइंक यू